दुनिया का सबसे फास्टेस्ट चार्जिंग स्मार्टफोन मेरे पास है। जी हाँ, note twelve explorer edition. अब कुछ इंटरेस्टिंग, हाँ, अनबॉक्सिंग करने वाले, फर्स्ट इंप्रेशन देने वाले, लेकिन उसके पहले दो तीन चीजें मुझे बहुत इंपॉर्टेंट आपको बतानी है। एक तो दोस्तों ये चाइना में लॉन्च हुआ है। चाइना में नोट सीरीज के चार फोन्स लॉन्च हुए हैं, Note twelve, Note twelve Pro, Note twelve Pro Plus and Note twelve Explorer edition. Pro plus और एक्सप्लोरर एडिशन में ज्यादा डिफरेंस नहीं है, सिर्फ चार्जिंग और बैटरी कैपेसिटी का ही है। बट दोस्तों बात यह है, सवाल यह है कि इंडिया में जब ये लॉन्च होने वाला है तो क्या यही फोन इंडिया में लॉन्च होगा उसी नाम से? नहीं, आपको पता है कि ये रीब्रांडिंग होके आने वाला है। और ये जो फोन है जब इंडिया में जब भी लॉन्च होगा तब ये Xiaomi twelve i या इलेवन आई नहीं, twelve i hypercharge ऐसे कुछ नाम से आएगा, क्योंकि इसमें दो सौ दस what charging है। दो सौ दस watt, zero to hundred percent in nine minutes. Charging तो जबरदस्त है दोस्तों, लेकिन मुझे ऐसे लगता है कि it is still not the value for money smartphone जो दो हज़ार सत्रह दो हज़ार अठारह में हम नोट सीरीज, जो redmi की नोट सीरीज होती है वो हम जानते हैं वैल्यू फॉर मनी के लिए, ये वैसा शायद नहीं है। और क्यों नहीं है ये आपको पता चलेगा वीडियो के एंड तक। जी आप पूरा देखिए, सब कुछ बताने वाला हूं इस फोन के बारे में, इंटरेस्टिंग चीजें बताने वाला हूं। लेकिन उसके पहले, अनबॉक्सिंग करने से पहले अगर वीडियो अच्छा लगता है एंड सब्सक्राइब नहीं हो तो जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। सबसे पहले डॉक्यूमेंटेशन एंड केस, केस की क्वालिटी ठीक ठाक ही है कहूंगा। ओके <laughs> कुछ इंटरेस्टिंग चीज लगी, बताने वाला हूं उसके बारे में, लेकिन आ, ये ये है बड़ी चीज, दो सौ दस what charger. दो सौ दस, दो सौ वाट तक मैंने देखा हुआ है, दो सौ दस वाट नहीं देखा है। It is big and U S B type C to U S B type C cable आती है। Yes, that's about it. भाई इसका सिम कार्ड टूल किधर है? No SIM card tool, oh here it is. ये देखिए SIM card tool. Alright, that's about it. चलिए let's keep this aside, phone के पास देखते हैं। जैसे ही हाथ में लेते हो दोस्तों, it feels good, premium लगता है हाथ में। एक साठ सत्तर हजार का फोन अगर आप हाथ में लेते हो तो कैसे लगता है, वही फील है इसकी। Yeah and there is oh my goodness, shiny magnet, <laughs> look at that. <laughs> Oh my god, fingerprint magnet है ये तो। ये देखिए, क्रेजी। जी हाँ, आपको केस तो डालनी ही होगी इसके साथ, वरना you know within a second एक बार आप पकड़ोगे ना ऐसे and you will get this. ये देखिए। लेकिन अगर डिजाइन के बारे में बात करूँ ना, traditional design, it is not you know ऐसे अभी मॉडर्न जो कहेंगे वैसे नहीं है। दो हज़ार अठारह उन्नीस के फोन, तीन चार साल पहले के फोन देखोगे तो ऐसे ही कुछ दिखते थे, but it is glass back. Yes. अब दोस्तों प्रोटेक्शन के बारे में पता नहीं है आगे और पीछे, बट हाँ स्क्रैच गार्ड जरूर आता है। वेट के बारे में बात करूं दोस्तों, ये जो एक्सप्लोरर एडिशन है ना, four thousand three hundred milliampere battery है, जो मैं कहूंगा थोड़ी छोटी है, स्पेशली जो ये बजट सीरीज के फोन्स होते हैं, मिड रेंज के फोन्स होते हैं, पांच हजार तो होनी चाहिए, four thousand three hundred milliampere hour है और उस हिसाब से इतना लाइट लगता नहीं है। I feel it is about one eighty five one ninety grams. जी हाँ, देखते हैं, let's let's see. Alright, दो सौ दस ग्राम ग्लास बैक होने की वजह से शायद आ, मुझे लग रहा था, but four three zero zero milli ampere battery है तो मुझे लगा था थोड़ा हल्का होगा, नहीं, it's two hundred ten, it is on the heavier side. सब जगह मुझे लगता है दो सौ दस है, इधर टू टेन what लिखा हुआ है, वजन भी दो सौ दस है। क्या है भाई, हैवी फोन है, गिरा के देखते हैं। ओ my God, <laughs> protection पता नहीं ये ग्लास का क्या है, but I am going to do it. नहीं दोस्तों कुछ नहीं है, एब्सोल्युटली नथिंग। आगे तो चलो स्क्रैच गार्ड है, पीछे क्या होता है? ओ my God, आवाज आला थोड़ा, हाँ नहीं कुछ नहीं, फिंगरप्रिंट्स के सिवा और कुछ नहीं दिख रहा है मुझे बैक के ऊपर, nothing, absolutely nothing. Build quality अच्छी है दोस्तों, जो फ्रेम है that is plastic frame. Ports के बारे में बात करूं तो नीचे की तरफ एंड ऊपर स्पीकर ग्रिल्स आते हैं, तो स्टीरियो स्पीकर्स हैं, यू एस बी टाइप सी है। सिम का ट्रे है दोस्तों, जो एक I think it will not be होगा, ओ dual nano SIM card slot है दोस्तों, लुक एट that. या एक्सपैंडेबल स्टोरेज नहीं है इसमें। वैसे अगर वेरिएंट्स के बारे में बात करूं तो इसमें बेस वेरिएंट जो ऊपर वाला है वो एट वन ट्वेंटी एट ही आता है, और एक वेरिएंट है eight G B RAM and two fifty six G B storage. अगर डिस्प्ले के बारे में बात करूं दोस्तों, it's a good display and Note series overall के बारे में मैं कहूं तो सभी में अब आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलता है। Even the base Note twelve में, इसमें भी आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलता है, फुल एच डी मिलता है and one twenty hertz fast refresh rate भी मिलता है। ब्राइटनेस के मामले में भी it is quite bright दोस्तों, नाइन हंड्रेड निट्स तक ब्राइटनेस जाती है। अगर बेजल्स के बारे में बात करूं, सही में बहुत पतले बेजल्स है, साइड में ऊपर दोनों ही तरफ, नीचे की चिन भी छोटी है, so screen to body ratio is very good. आगे से डेफिनेटली बहुत मॉडर्न लगता है। वैसे रिफ्रेश रेट के लिए ऑटो भी स्विच हो जाता है, जो भी आप काम कर रहे हो आपके फोन के ऊपर उस हिसाब से thirty, sixty, ninety, one twenty hertz पे जाएगा। गेमिंग के समय वन ट्वेंटी हर्ट्ज। चलिए स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात करते हैं। और एक बात अच्छी भी है और इतनी अच्छी भी नहीं है दोस्तों, इसमें जो बेस वेरिएंट है वो क्वालकॉम पे आता है। जी हाँ, note twelve जो है बेस वेरिएंट वो फोर्थ जेन वन पे आता है, लेकिन बाकी सब जो है pro, pro plus and this it comes on Dimensity one zero eight zero इस फाइव जी प्रोसेसर के ऊपर। अगर मैं परफॉर्मेंस के बारे में बात करूं तो I will be honest, मैं ज्यादा परफॉर्मेंस एक्सपेक्ट कर रहा था। जी हाँ, अगर मुझे बेंचमार्क करना है तो मैं कहूंगा डायमेंसिटी नाइन ट्वेंटी से ये अच्छा है, बट अगर Qualcomm Snapdragon seven seventy eight G से कंपेयर करूं तो थोड़ा कम है। क्यों? पेपर पे अंतुतु स्कोर जो है अराउंड पांच लाख आता है, सेवन सेवेंटी एट का जनरली साढ़े पांच लाख के ऊपर जाता है। सो, मैं परफॉर्मेंस के बारे में बात करूं तो I was expecting कि सेवन सेवेंटी एट के ऊपर होगा, बट वैसे नहीं है। और इसीलिए दोस्तों जब आप गेमिंग करते हो मीडियम टू हाई सेटिंग्स पे आप खेल पाओगे एंड गेम प्ले वगैरह अच्छा है क्योंकि डिस्प्ले अच्छा है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज है, टच सैम्पलिंग रेट भी अच्छा है, तो ओवरऑल गेमिंग अच्छा है, but medium to high setting, not highest settings. और एक बात, क्योंकि ये हाईएस्ट वर्जन है एक्सप्लोरर एडिशन प्रो प्लस के ऊपर का, तो मुझे लग रहा था कि L P D D R five RAM type होनी चाहिए थी, नहीं, L P D D R four X ही है। U F S two point two storage आता है, four thousand three hundred milliampere hour battery है and big two hundred ten watt charging है, जो बेसिकली आपकी battery from zero to hundred percent nine minutes करता है। ये Xiaomi claim करता है।
हमने टेस्ट किया दोस्तों, सोलह मिनट लगे। जी हाँ, from zero to hundred percent around fifteen sixteen minutes. चलिए कैमरा के बारे में बात करते हैं। जी हाँ, प्राइमरी सेंसर जो है टू हंड्रेड मेगापिक्सल का, इसमें प्रो प्लस में भी टू हंड्रेड मेगापिक्सल है। In fact pro plus and explorer edition में कुछ भी डिफरेंस नहीं है दोस्तों, सब स्पेसिफिकेशन सेम है, सिर्फ बैटरी कैपेसिटी एंड चार्जिंग में ही डिफरेंस है। अगर मैं प्रो के बारे में बात करूं, सिर्फ प्रो, तो उसमें फिफ्टी मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर आता है। note twelve में बेस में forty eight megapixel plus two megapixel आता है। But let's talk about this, इसमें भी प्राइमरी सेंसर दो सौ मेगापिक्सल है, बाद में eight megapixel ultra wide and then two megapixel. I mean क्यों? और आगे की तरफ सेंटर पंच होल में आपको सोलह मेगापिक्सल का सभी वेरिएंट्स में सोलह मेगापिक्सल का सेंसर मिलता है। वैसे बहुत सारे फोटोज वगैरह जो है दोस्तों हमने निकाले हुए अलग अलग कंडीशंस में, जी ड्राइव की लिंक दे रहा हूँ, ओरिजिनल क्वालिटी में आप देख पाओगे, have a look at it. जी हाँ, ज्यादा हमने टेस्ट नहीं किया, these are my first impressions, but I like the camera. two hundred megapixel का जो कैमरा है, प्राइमरी सेंसर अच्छा है, in most conditions it clicks good pictures. अगर वीडियोग्राफी के बारे में बात करूं तो फोर के थर्टी एफ पी एस है, अगर सिक्सटी एफ पी एस देते तो अच्छा होता, क्योंकि टू हंड्रेड मेगापिक्सल है यार, थोड़ा तो फोर के सिक्सटी एफ पी एस होना चाहिए था, बट यस फोर के है, that is good. और हाँ, बहुत सारे कैमरा अगर देखोगे आप तो बहुत सारे filters, old type filters, retro feel चाहिए आपको आपके फोटोज वीडियोस का, तो फिल्टर्स हैं उसके लिए। दोस्तों अगर ओ एस के बारे में बात करूं तो this is M I U I thirteen based on Android twelve. Android thirteen नहीं आता है। uh, इधर भी जब लॉन्च होंगे शायद मेरे हिसाब से आउट ऑफ the box आपको एंड्रॉइड ट्वेल्व ही मिलने वाला है। मैं अगेन रिपीट करता हूं, ये जो फोन है दोस्तों ये चाइनीज फोन है, हमने उधर से मंगाया हुआ है। इंडिया में जब आएगा Note will be very different. अगर आप मुझसे पूछते हो इसके नीचे की जो सीरीज है, नंबर सीरीज जो होती है, redmi टेन वगैरह जो होती है, redmi eleven, redmi twelve, जहां पे नोट नहीं होता है, वो इंडिया में एज नोट आ जाएगा। And these phones will probably get launch by Xiaomi branding, मतलब Xiaomi के नाम से आएगा, Xiaomi HyperCharge, Xiaomi eleven i, Xiaomi eleven Lite वगैरह उस नाम से। कनेक्टिविटी के बारे में बात करूं तो अच्छी बात है, वाईफाई सिक्स आता है इसके अंदर, ब्लूटूथ फाइव पॉइंट टू है, एन एफ सी का भी सपोर्ट है। अब इंडिया में आएगा तब नोट सीरीज में एन एफ सी का सपोर्ट होगा नहीं होगा, we are not sure. And obviously Dimensity one zero eight zero है तो फाइव जी वगैरह तो है ही। अब इंडिया में आने के बाद बैंड्स पता चलेंगे, ये Chinese variant. Let's talk about multimedia. And generally अगर आप देखोगे नोट सीरीज के जो फोन्स होते हैं, मल्टीमीडिया अच्छा होता है, डिस्प्ले बहुत ज्यादा अच्छा है, वीडियो व्यूइंग आपको मजा आएगा, display is really good, colours वगैरह बहुत अच्छे दिखेंगे, एंड स्टीरियो स्पीकर्स जो है उनकी क्वालिटी भी मैं कहूंगा अच्छी है, it's above average. So multimedia viewing के लिए एब्सोल्युटली ग्रेट फोन। अब दोस्तों बाकी के छोटे फीचर्स है, वाइड वाइन वगैरह, उसके बारे में बात नहीं करूंगा क्योंकि इंडिया आने के बाद उनको सर्टिफिकेशन मिलने के बाद जो होगा वो हमारे वीडियो में आए, और इसीलिए सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा क्योंकि जैसे ही लॉन्च होते हैं इंडिया में पहला वीडियो आपको सिर्फ इधर मिलता है। कीजिए सब्सक्राइब। तो मेरा फाइनल वर्डिक्ट क्या है, क्योंकि प्राइस के बारे में मैंने बात नहीं की है दोस्तों। अगर मैं इसके बारे में बात करूं, एक्सप्लोरर एडिशन जो टॉप वेरिएंट है, तो इसका जो eight one twenty eight variant है ये छब्बीस सत्ताईस हजार के करीब जाता है। एंड लाइक I said, जो बेस वेरिएंट है note twelve का भी, that starts from about fifteen sixteen thousand rupees. तो उस रेंज में सब वेरिएंट्स आते हैं। पहले अगर आप देखोगे तो जनरली ग्यारह साढ़े ग्यारह हजार से लेकर बीस हजार इसके बीच में नोट सीरीज के वेरिएंट्स हुआ करते थे, but it has gone up the value chain. जी हाँ, और इसीलिए मैं कहूंगा कि हाँ भाई कुछ नए अच्छे फीचर्स आए हुए हैं But it also comes at a price. जी हाँ, प्राइस भी बढ़ गई है उसकी। वैसे आजकल इंडियंस भी ज़्यादा महंगे फ़ोन्स लाने लग गए हैं, तो ब्रांड्स और भी महंगे फ़ोन्स लॉन्च करने लग गए हैं। जी हाँ, चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो तक keep tracking and stay safe.